फवाद चौधरी का भी हमने देखा है, अगर वो ख़बरें ठीक हैं कि वो किसी भी पार्टी के फ्लैग के नीचे इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं कर रहे हैं, आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे। आईपीपी में शमूलियत भी इख्तियार कर ली थी और कहीं कहीं हमें जो है वो दूर दूर नज़र भी आ रहे थे। पहले हमारे साथ हिबा लाइन पे हैं, हिबा हिबा फवाद। हिबा, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया है। आ, हमें कहीं से नज़र आया है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो किसी भी पार्टी के फ्लैग के नीचे इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं कर रहे हैं, आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे।
ये मैं बहुत से टीवी चैनल्स पे आपको पहले भी कह चुकी हूँ कि आप कल तक का इंतज़ार करें, परसों तक का नॉमिनेशन पेपर्स जब जमा होंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।
हम्म नहीं तो मुश्किलात जो जी जी।
नहीं, आप हिबा कंपेन, मैं मजहर बरलास बोल रहा हूँ, आप कंपेन कर रही हैं तो ज़ाहिर है आप लोगों से कुछ ना कुछ तो कहती होगी ना कि हम किस पार्टी के ज़रिए आएंगे, आज़ाद आएंगे या क्या करेंगे।
हम्म
अनाउंस नहीं करना चाहती हूँ। मेरी रिक्वेस्ट यही है कि मैं कैंपेन ज़रूर कर रही हूँ, लेकिन हम आपको नॉमिनेशन के ज़रिए आपको पता चल जाएगा कि वो किस पार्टी के तहत आ रहे हैं या क्या उनका हुआ है। जो कि मुझे इंस्ट्रक्शंस मिली हैं कि जब नॉमिनेशन पेपर सबमिट हो जाएंगे तो उसके बाद फिर सबको पता चल जाएगा, तो उससे पहले मैं कोई भी स्टेटमेंट ऐसी दे नहीं सकती उनके बिहाफ पे।
हम्म ठीक है, आपकी बात भी बिल्कुल ठीक है, लेकिन फवाद चौधरी साहब की हम देख रहे हैं कि उन्होंने ज़ाहिर है एक पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, फिर एक पार्टी में शमूलियत भी इख्तियार कर ली, उसमें हमें वो नज़र भी आते रहे, लेकिन फिर भी उनकी मुश्किलात जो हैं वो कम नहीं हो रही हैं। क्या रीज़न समझती हैं आप इसकी?
ये आपको भी बेहतर पता है कि क्या रीजंस हैं, और और मैं तो जी सुनाती रहती हूँ।
हम आपसे सुनना चाहते हैं। हम्म
और ये है कि बस जी अभी हैं मुकदमात, अब उनको हम इंशाल्लाह देख रहे हैं और एक सियासी जंग चल रही है एक, तो बस फिर उसमें अभी हम भी ज़द में आए हुए हैं, तो अल्लाह पाक बेहतर करे जी।
हम्म चलें, ये सियासी जंग तो चल ही रही है, लेकिन फैमिली में भी कुछ आपके इश्यूज चल रहे हैं। वो घर के अंदर हों तो समझ आते हैं, लेकिन जब वो अदालतों में और जेल में चले जाएं तो ज़ाहिर है फिर वो पब्लिक उनके ऊपर डिस्कशन करती है। तो ये देवर और भाभी का जो इशू है, इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगी, ये क्यों शुरू हुआ?
I don't want to discuss, काफ़ी डिस्कस हो चुका है एंड I think ये बात भी अब काफ़ी पुरानी हो गई है और uh, बस आप उम्मीद करें कि अल्लाह पाक uh, जो भी मुश्किलात आई हुई हैं उनको कोई बेहतरी का रास्ता निकले जी, हमारे पाकिस्तान के लिए और हमारे लिए भी।
नहीं, उन्होंने तो खैर कल तरदीद की है, इतनी बात पुरानी नहीं है हिबा। आ, बाकी अगर आप इसके ऊपर बात नहीं करना चाहती हैं तो it's really okay. Thank you so much, आपने हमें वक्त दिया। नुखी साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस पे Fawad Chaudhry पे?
Thank you ji, thank you.
एक तो पहले बात मैं कर लूँ, पीछे जो कुछ बातें हो जाती हैं जिनका जवाब मुझे देना पड़ जाता है, आ, लेकिन वो चूँकि आपने दरमियान में उनको ले लिया।
हम्म हम्म जी जी बिल्कुल।
एक तो ये कि फवाद चौधरी साहब के ख़िलाफ़ जो केस है ना, वो कुछ और नौइयत के भी हैं, ठीक है ना।
हम्म हम्म
इलेक्शन कमीशन में भी उनका केस है, वो तौहीन इलेक्शन कमीशन वाला केस केस भी है।
जी जी, तो ही इलेक्शन कमीशन का बिल्कुल ऐसे ही है।
और ये जो ऑडियो की बात हो रही है ना, इस ऑडियो में जो जो किसी की कहा जा रहा है कि लीक हुई है, तो या उस्मान डार की या फवाद चौधरी साहब की, वो आ,
हाँ जी,
नहीं, लीक किसी की नहीं हुई, लीक का तो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुआ।
बग हुई होगी ना, बग हुई मतलब किसी तक पहुंच गई ना, एक बंदे की दो बंदों की गुफ्तगू किसी और ने सुन ली तो लीक ही हो गई ना।
हाँ ठीक है।
अच्छा, उस जो बग्ड जो कन्वर्सेशन है उसमें इदारों के ख़िलाफ़ बहुत खौफनाक एक जुमला कहा गया, वो मैं यहाँ कह नहीं सकता, ठीक है।
हम्म हम्म। अच्छा ठीक है।
जो मुझे पता चला वो ये था कि एक खौफनाक जुमला कहा गया, वो शायद कभी कहीं लीक हो जाए तो आप तक भी पहुँच जाए।
हम्म। ओके।
और दूसरी बात कि फवाद चौधरी साहब को ये जो कह रहे हैं ये इलेक्शन उन्होंने लड़ना है और कल अनाउंस करेंगी, एक सवाल पूछना था लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो इस सवाल का जवाब भी देती, उन्होंने ये भी नहीं देना था।
हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल, वो बिल्कुल मूड में
वो तो इस मूड में नहीं नज़र आ रही थी।
ये जो कह रही हैं कि मुझे कहा गया है कि अभी कुछ नहीं बताना, इसका मतलब है किसी पार्टी की तरफ से कहा गया है, ठीक है ना, किसी ने कोई ऑर्डर दिया है कि अभी आपने बात लीक नहीं करनी।
नज़र नहीं आ रही थी बिल्कुल। ऑब्वियसली, या हो सकता है फवाद चौधरी साहब की।